Season five episode three start होता है और हमें माइक उसके लॉयर के साथ प्रिजन को विजिट करते हुए दिखता है। वो जो ग्यारह आदमी होते हैं, उसमें से अब तो माइक ने दो मार दिए तो अब जो नौ बाकी है, उन सबको प्रिजन में वो विजिट कर रहा होता है। डीए ने सबको जेल में डाल दिया होता है, तब वो उसे वहाँ जाकर ही मिलने वाला होता है। उसमें से एक नाम लॉन्ड्री का जो मैनेजर होता है, उसका भी होता है। माइक उसे जाकर मिलता है तो वो लॉन्ड्री का मैनेजर बोलता है कि मैंने अब तक किसी को कुछ भी नहीं बताया। माइक उसे बोलता है कि तुम्हारे जो पैसे हैं, वो सेफ़ है। वो उसे बोलता है कि डीए ने तो सब पैसे तो ले लिए हैं। माइक उसे अश्योर करता है कि तुम्हारे जो पैसे हैं, वो तुम हमेशा पेरोल पे ही रहोगे, तुम्हारे जो पैसे तुम्हें मिल जाने वाले हैं, तुम्हें कोई भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है। फिर वो मैनेजर उसे बोलता है कि गस तो मर गया है तो कैसे ये पैसे आने वाले हैं? तो माइक उसे बोलता है कि मैंने एक न्यू मैनेजमेंट स्टार्ट की है यानी कि अब वो फिर से कुक कर रहा है और अब उनके पैसे मिलने वाले हैं। वो उसे अश्योर कर कर वहाँ से चला जाता है। ऐसे वो सब लोगों से प्रिजन में ही मिल लेता है। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर दिखाया गया है। वो अब स्काइलर को उसने माफ़ कर दिया है। प्रीवियस एपिसोड में वो स्काइलर को बोलता है कि मैं तुम्हें टेड के साथ तुम अफेयर तुम्हारा था, इसलिए मैंने अब तुम्हें माफ़ कर दिया है। तो इसलिए अब वो स्काइलर के साथ मूव इन कर रहा होता है, वो फिर से घर में रहने वाला होता है। नेक्स्ट सीन में हमें इसको सॉल, वॉल्टर और जेसी की मीटिंग दिखाई गई है। इस मीटिंग में अब माइक भी उन्हें ज्वाइन करने वाला होता है, इसलिए ये मीटिंग होती है। सॉल इसको मना कर रहा होता है कि माइक बहुत ही डेंजरस है और हमें इससे ऑपरेशन में नहीं ऐड करना चाहिए, पर वॉल्टर उसे बोलता है कि मेथलमिन वही लाने वाला है और बिजनेस संभालने के लिए माइक ही बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए अब वो माइक से बिजनेस करने वाले होते हैं। माइक आकर उन्हें बताता है कि मैं स्ट्रिक्टली सब ऑपरेशन संभालने वाला हूँ। वॉल्टर को बोलता है कि तुम कुछ भी मेरे काम में टांग नहीं अड़ाओगे और सिर्फ तुम कुकिंग करोगे। जब माइक वहाँ से चला जाता है तो सॉल उसे बोलता है कि क्या तुम सब ये शर्तें मान रहे हो? तो वॉल्टर बोलता है कि माइक बिजनेस हैंडल करने वाला है और मैं माइक को हैंडल करूँगा। अब उन सबको कुकिंग के लिए लोकेशन चाहिए होती है, तो सॉल उन सबको लोकेशन दिखा रहा होता है। पहली जो लोकेशन होती है वो पेपर मिल की होती है, ये परफेक्ट होती है, पर फिर वॉल्टर को पता चल जाता है कि यहाँ जो मशीन्स यूज़ करते हैं ये बहुत ही हीट जनरेट करते हैं और ये मेथ के लिए अच्छा नहीं होगा। फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट जो होता है वो एक फूड फैक्ट्री होती है, पर वॉल्टर उसे बोलता है कि फूड फैक्ट्री में हमेशा फूड इंस्पेक्शन हो सकता है, तो इसलिए हम यहाँ नहीं कर सकते। जो इंस्पेक्शन होता है वो अनअनाउंस्ड होता है, इसलिए वो अच्छा प्लान नहीं होता। फिर वो लेज़र टैग की जगह उन्हें लेकर जाता है, पर वो भी परफेक्ट नहीं होती। फिर वो उन्हें एक पेस्ट कंट्रोल का ऑफिस जो होता है वहाँ लेकर जाता है। जैसे बोल रहा होता है कि ये अच्छा नहीं है, ये बहुत ही छोटा है और यहाँ हम नहीं कुक कर सकते, पर फिर वॉल्टर को आइडिया आता है और बोलता है कि ये परफेक्ट है। नेक्स्ट दिन वो पेस्ट कंट्रोल करने वाले जो आदमी होते हैं उन पर नज़र रख रहे होते हैं और फिर वॉल्टर गाड़ी में बैठकर सबको समझा रहा होता है। वो बोलता है कि पेस्ट कंट्रोल जब करते हैं तो पूरे वीक के लिए घर खाली होता है, वो पूरे घर में एक बॉम्ब छोड़ देते हैं, पूरे घर में वो गैस पसर जाता है। ये हमारे लिए एक बहुत ही अच्छी लोकेशन हो सकती है। इन पेस्ट कंट्रोल को हम हायर कर लेंगे और फिर हम अपना कुकिंग इस घर में करेंगे। हम एक पोर्टेबल लैब बनाएंगे और इस घर में हम फिर कुकिंग कर सकते हैं। जब हम कुकिंग करेंगे जो स्मेल आएगी वो बहुत ही सेम होगी पेस्टिसाइड से, तो कोई अंदर भी नहीं आएगा, क्योंकि जो अंदर गैसेस होते हैं वो बहुत ही पॉइजनस होते हैं, तो फिर हम पर कोई शक भी नहीं कर सकता। तो ये परफेक्ट होता है। जैसे कोई ये प्रॉब्लम होता है कि हम ये लैब कैसे सेटअप करेंगे, तो वॉल्टर बोलता है कि हम ये कर सकते हैं। सॉल फिर उन्हें बोलता है कि ये जो पेस्ट कंट्रोल वाले गाइज है ये बहुत ही फ्लेक्सिबल है, यानी कि वो उनके ऑपरेशन के लिए बहुत ही हेल्प कर सकते हैं। वो उन्हें बताता है कि ये रॉबरी करते हैं, जिस हाउस पे ये पेस्ट कंट्रोल करते हैं उस हाउस की कीज़ वगैरह वो सब डुप्लीकेट कर लेते हैं और बहुत सारे टाइम के बाद वो कीज़ वो किसी और को दे देते हैं रॉबरी करने के लिए, या खुद जाकर वो रॉबरी कर आते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें बैजर और स्किनी पीट ये दोनों एक म्यूज़िक एक्सेसरी शॉप में दिखाए गए हैं। इस शॉप में वो एक बड़ा सा कंटेनर ढूंढ रहे होते हैं। ये कंटेनर होता है जिसमें जो बैंड्स होते हैं वो अपना सब सामान रखते हैं। ये दोनों जेसी के लिए शॉपिंग कर रहे होते हैं। इसमें मेथ लैब का सब इक्विपमेंट्स वो डालने वाले होते हैं। जब वो जेसी को वो बॉक्स देने आते हैं वो उसे पूछते हैं कि क्या तुम हमें भी काम पे लगा सकते हो, हम भी तुम्हें बहुत ही हेल्प कर सकते हैं। पर जेसी बोलता है कि बहुत ही बड़ा ऑपरेशन है और मैं तुम्हें बाद में कुछ अपॉर्चुनिटी दे सकता हूँ। फिर हमें माइक पेस्ट कंट्रोल के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें समझाता हुआ दिखता है। वो उसे बोल रहा होता है जेसी और वॉल्टर दोनों तुम्हारे लिए बॉस है, तुम इनसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आस्क करोगे और तुम इन दोनों को यस सर नो सर इन दो चीज़ों में ही तुम इन्हें आंसर करोगे। अगर इन दोनों ने तुम्हें कुछ क्वेश्चन पूछा फिर तुम बोलोगे, इन्होंने अगर तुम्हें जंप मारने को बोली तो तुम जंप मारोगे। ये सब इंस्ट्रक्ट माइक उन्हें कर रहा होता है। जेसी के घर पर वॉल्टर और जेसी दोनों उन लैब के लिए एक्सेसरीज जो होती है उनका प्लान बना रहे होते हैं। तभी वह एंड्रिया और ब्रॉक आता है। अब हमें लगता है कि ब्रॉक को वॉल्टर ने पॉइजन किया था तो ब्रॉक उसे जानता होगा, पर ब्रॉक को कुछ भी नहीं पता होता। एंड्रिया वॉल्टर को बताती है कि तुम यहाँ ड्रिंक के लिए या डिनर के लिए रुक सकते हो। वॉल्टर फिर वहाँ रुक जाता है। नेक्स्ट दिन पेस्ट कंट्रोल के गाइस जो होते हैं वो पूरे घर को कवर अप कर लेते हैं। वहाँ एक आदमी होता है जिसका नाम होता है टॉड। वो फिर वॉल्टर और जेसी को बोलता है कि घर में हिडन सिक्योरिटी कैमरेज थे तो मैंने उन्हें डिसेबल कर दिया है। फिर वॉल्टर उसका नाम भी पूछ लेता है। जेसी और वॉल्टर ये दोनों दिन भर कुक करते हैं। रात में जब वो टीवी देख रहे होते हैं तो वॉल्टर जेसी को बोलता है जब मैं तुम्हारे घर आया और एंड्रिया और ब्रॉक को देखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। वो जिस तरह से तुम्हें देखती है तो ये हंड्रेड परसेंट एक श्योर बात है। तो जेसी भी ये देखकर खुश होता है।
वॉल्टर उसे पूछता है कि क्या तुमने एंड्रिया को कुछ बताया है? तो जेसी बोलता है कि मैंने अब तक उसे कुछ भी नहीं बोला। वॉल्टर फिर उसे सलाह देता है कि तुम ये जो सब काम करते हो तो ये तुम्हारे लाइफ का पार्ट है, तो तुम्हें डिसाइड करना होगा कि तुम कितना एंड्रिया को बताओगे और कितना नहीं। हम दोनों इस जनरे में इतना सब कुछ एक साथ दिखा है हम दोनों ने, तब ये डिसीजन तुम्हारा होना चाहिए। नेक्स्ट सीन में स्काइलर और मरी कार वॉश पर होते हैं। मरी स्काइलर से बात कर रही होती है, पर स्काइलर को उसकी बात में कोई भी इंटरेस्ट नहीं होता। स्काइलर फिर स्मोक करने लग जाती है। मरी को ये पता नहीं होता, तो मरी उसे बोलती है कि तुम्हें अब स्मोक नहीं करना चाहिए, अगर तुम बेबी के आसपास कर रही होगी तो बेबी के हेल्थ के लिए भी ये बहुत ही घटिया हो सकता है। स्काइलर फिर अपना कंट्रोल खो देती है और उसे शटाप शटाप बोलती है। बहुत बार वो उसे वो बोलती है और फिर रोने लग जाती है। वॉल्टर और जेसी को लैब में बहुत अच्छी सी एक यील्ड आ जाती है, बहुत अच्छा सा मेथ उनका कुक हो जाता है। जब वॉल्टर लैब से घर आता है तो मरी वहाँ होती है। मरी जो स्काइलर का बैकग्राउंड होता है उस बारे में वॉल्टर को सब कुछ बताती है। मरी उससे पूछती है कि जो तुम कर रहे हो, यानी तुम्हारा जो गैम्बलिंग प्रॉब्लम था ये सब था, इसकी वजह से ये नहीं हो सकता, तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो, तो तुम्हें अभी मुझे बता देना चाहिए कि ये स्काइलर के साथ ऐसा क्यों हुआ। जब तक तुम मुझे सब कुछ नहीं बताते तब तक मैं यहाँ से नहीं जाने वाली। फिर वॉल्टर उसे बोलता है कि स्काइलर का एक अफेयर था और अब वो इंजोर हो चुका है, तो इसका बहुत ही सदमा उसे लगा है और इसलिए वो ये सब कर रही है। मरी को बहुत ही बुरा लगता है। वॉल्टर उसे बोलता है कि प्लीज़ हैंक को ये सब मत बताना। मरी शॉक में होती है और फिर वहाँ से चली जाती है। जेसी जब घर पर होता है तो वो कॉन्फ्लिक्ट में होता है कि एंड्रिया को बताना चाहिए या नहीं। स्काइलर सुबह सोती है तो वो रात को ही उठती है। जब वो हॉल में आती है तब वॉल्टर और वॉल्टर जूनियर एक मूवी देख रहे होते हैं। वो फिर भी बहुत ही टेंशन में होती है। नेक्स्ट सीन में हमें माइक, जेसी और वॉल्टर सब पैसे काउंट करते हुए दिखते हैं। उन तीनों ने अपने शेयर क्रिएट किए हुए होते हैं। वो बहुत सारे पैसे होते हैं। फिर माइक उन पैसों को डिस्ट्रीब्यूट कर रहा होता है। माइक बोलता है कि जेसी ने हमें फंड किया था इस ऑपरेशन को स्टार्ट करने के लिए, तो उसके पैसे वो जेसी को दे देते हैं। फिर वॉल्टर बोलता है कि ये मुझे ज़रा कम लग रहे हैं, तो फिर माइक उसे बोलता है कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए ट्वेंटी परसेंट लगते हैं। वॉल्टर को अजीब लगता है कि सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन के लिए ट्वेंटी परसेंट, तो माइक उसे बोलता है कि वो जब ट्रांसपोर्ट करते हैं तुम्हारा मेथ तो वो एक बड़ा रिस्क ले रहे होते हैं, इसलिए उन्हें ट्वेंटी परसेंट तो हमें देना ही पड़ेगा। जो पेस्ट कंट्रोल वाला होता है उसके लिए भी टेन थाउजेंड डॉलर सबके कट में से आ रहे होते हैं। नेक्स्ट सॉल का जो कट होता है वो भी माइक वो उससे निकाल लेता है। फिर माइक उसे बोलता है कि जो लोग जेल में हैं उन्हें भी हमें पे करना पड़ेगा, तो वो सबके कट में से हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स अप्रोक्सीमेटली निकाल रहा होता है। वॉल्टर उसे बोलता है कि ये तुम क्या कर रहे हो, तुम हमें हम उन्हें क्यों पे कर रहे हैं। फिर माइक उसे समझाता है कि वो उनका मुंह ना खोले, इसलिए हमें उन्हें पे ही करना पड़ेगा। वॉल्टर और माइक का उस पर झगड़ा हो रहा होता है तो जेसी बोलता है कि मेरे पैसों में से तुम ले लो, इस पर तुम झगड़ो मत। फिर वॉल्टर बोलता है कि ये ऐसा नहीं हो सकता। फिर वॉल्टर उसके पैसों में से भी कट दे देता है। जब जेसी और वॉल्टर दोनों बाहर आते हैं तब जेसी से वॉल्टर बोलता है कि तुम्हें कैसे लग रहा है, तो जेसी उसे बोलता है कि मैंने एंड्रिया को सब बता दिया है, अब मुझे अच्छा लग रहा है। तो वॉल्टर पैसों के बारे में बोल रहा होता है। जेसी उसे समझाता है कि ये तुम्हें कम लग रहे हैं, हम ये बहुत ही ज़्यादा कमा रहे हैं। जब हम गस के लिए काम करते थे तो हम एम्प्लॉय थे, पर अब हम ओनर हैं, तो इस पर्सपेक्टिव से हमें इसे देखना चाहिए। वॉल्टर फिर उसे बोलता है कि मैं बहुत ही सोच रहा था, विक्टर के बारे में वो सोच रहा होता है। वो बोलता है कि विक्टर को गस ने क्यों मारा होगा। विक्टर ने डायरेक्टली मेथ कुक करना स्टार्ट किया कर दिया था उस दिन। तो जब गस को ने उसे देखा तो विक्टर ने विदाउट उसके परमिशन ये चीज़ कर डाली थी, इसलिए गस बहुत ही एंग्री हो गया होगा और इसलिए उसने उसे मार दिया होगा। ये हमें ट्रांजिशन दिखाई गई है कि अब वॉल्टर भी गस की तरह बॉस बन रहा है और वो भी लोगों को मारने के लिए उसे भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है।